नमस्कार, Ankita Ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे veg manchurian. यहाँ मैंने ली है आधा केजी पत्ता गोभी, जिसको धोकर अच्छे से मैंने कद्दूकस कर लिया है। दो बारीक कटी हुई हरी प्याज डाल देंगे। एक गाजर ली है मैंने, जिसको कद्दूकस कर लिया है। गाजर डालने से भी मंचूरियन का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब हम इसमें डालेंगे एक बारीक चॉप किया हुआ प्याज। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक। नमक को सब्जियों के साथ में बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देना है। नमक डालने से सब्जियों में जो पानी होता है वो निकल जाता है। नमक डालने के बाद हम इसे 10 मिनट के लिए रख देंगे। दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद नहीं आती है तो कोई बात नहीं, एक डिसलाइक ही कर दीजिएगा, पर कर ज़रूर दीजिएगा। 10 मिनट के बाद सब्जियों ने पानी छोड़ दिया है। अब हम इसे अच्छे से निचोड़ लेते हैं ताकि जो इसमें पानी है वो सारा निकल जाए। और देखिए, नमक डालने से सब्जियों में से कितना सारा पानी निकल रहा है। इसी तरह से हमें निचोड़ कर सारी सब्जियों का पानी निकाल लेना है। veg manchurian बनाने का आपको बहुत ही आसान तरीका बता रही हूँ। अगर आप भी घर पर veg manchurian बनाना चाहते हैं होटल जैसी, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपकी समझ में आएगा और एकदम होटल जैसी आपकी मंचूरियन बनकर तैयार होगी। और देखिए, सब्जियों में से कितना सारा पानी निकल गया है। आपको इस पानी को फेंकना नहीं है, आप इससे आटा लगा सकते हैं या इसका सूप भी बना सकते हैं। अब सब्जियों में हमें डालना है चार चम्मच भर के कॉर्नफ्लोर और दो चम्मच भर के हमें इसमें मैदा डाल देना है। जितना हम कॉर्नफ्लोर डाल रहे हैं उसका आधा हमें इसमें मैदा डालना है। आधा चम्मच इसमें हम डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर और थोड़ी सी इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। अब सभी को हमें बिल्कुल अच्छे से हाथों से मिक्स कर देना है। एक बार फिर से आपको याद दिलाना चाहूँगी, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। मिक्स करने के बाद में हमें इसमें थोड़ा सा नमक डाल देना है। नमक डालते टाइम आपको ध्यान रखना है कि हमने इसमें पहले भी नमक का इस्तेमाल किया है, इसलिए इसमें थोड़ा ही नमक डालिएगा। देखिए, नमक को भी हमें इसमें बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसकी मंचूरियन बॉल बनाएंगे। इस तरह से थोड़ी सी सब्जी ले लेंगे और नींबू के आकार की बॉल बनाकर तैयार कर लेंगे। आप मंचूरियन का साइज अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं। और ये देखिए, थोड़ी सी मंचूरियन बॉल मैंने बनाकर तैयार कर ली है। तेल को हमने गरम कर लिया है। अब एक एक करके सारी मंचूरियन बॉल हम इसमें डाल देंगे। जितनी आसानी से इस तेल में आ जाए उतनी मंचूरियन की बॉल हमने तेल में डाल देनी है।
मंचूरियन को तलते टाइम आपको ध्यान रखना है कि आपको गैस का फ्लेम कम रखना है और तेल को ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं करना है। अगर आप इन्हें तेज़ गरम तेल में तलेंगे या फिर हाई फ्लेम पर तलेंगे तो मंचूरियन ऊपर से तो अच्छे से सिक जाएगी, लेकिन अंदर से ये कच्ची रह जाएगी। इसलिए आपको गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है। मीडियम फ्लेम पर आपको धीरे धीरे इनको अच्छे से अंदर तक पकने तक फ्राई करना है। और देखिए इसी तरह से हमें इन्हें अलटते पलटते हुए तलना है। मंचूरियन बोल बनाते टाइम अगर आपकी बोल नहीं अच्छे से बन पा रही है तो आप उसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर और मैदा और डाल सकते हैं। कॉर्नफ्लोर और मैदा ज़्यादा मत डालिएगा, उतना ही डालिएगा जिसमें कि आसानी से आपकी मंचूरियन बोल बन जाए। तो देखिए मंचूरियन बोल बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गई है। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। अब एक कढ़ाई में हमने डाला है एक चम्मच रिफाइंड ऑयल। तेल के गर्म होने पर हम इसमें तीन चार हरी मिर्ची डाल देंगे बारीक कटी हुई। अब इसमें दो बड़े चम्मच भर के लहसुन डाल देना है बारीक काट कर। लहसुन का इस्तेमाल आपको मंचूरियन में थोड़ा ज़्यादा करना है। अब इसमें थोड़ा सा अदरक का पेस्ट डाल देंगे और इसे बिल्कुल दो मिनट के लिए हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है। ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बिल्कुल हल्का सा ही फ्राई करना है। तड़के को हल्का सा फ्राई करने के बाद में हम इसमें एक प्याज डाल देंगे और थोड़ा बड़े साइज़ का काट रखा है हमने प्याज को, देखिए। और इसी तरह से हमने शिमला मिर्ची को भी काट कर लिया है। अब सारी सब्जियों को हमें दो तीन मिनट के लिए हल्का सा फ्राई कर लेना है। सब्जियों को हमें ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, बस हल्का सा ही इनको फ्राई करना है ताकि इनका कच्चापन निकल जाए। और सब्जियों को फ्राई करते टाइम गैस का फ्लेम हमें हाई रखना है। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे। ध्यान रखें मिर्ची और नमक हमें उसी हिसाब से डालना है क्योंकि हमने मंचूरियन बोल में भी नमक और मिर्ची डाली है और थोड़ी सी हमने इसमें भी काली मिर्च डाली है। इससे हमारी जो मंचूरियन है एकदम रेस्टोरेंट जैसी बनकर तैयार होगी। मसालों को सब्जी के साथ में बिल्कुल अच्छे से मिक्स करने के बाद में अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच भर के टमाटर सॉस और अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच भर के विनेगर। अब इसमें हमें डालना है दो चम्मच भर के सोया सॉस। सारे सॉस डालने के बाद में एक बार फिर से हमें सब्जियों को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देना है। अब एक कटोरी में दो चम्मच भर के कॉर्नफ्लोर डाल देंगे और अब इस कॉर्नफ्लोर में हमें डाल देना है एक कप भर के पानी और इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देना है चम्मच से। अब इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स करने के बाद में इसे भी हम सब्जियों के साथ डाल देंगे। कॉर्नफ्लोर डालने से क्या होगा, जो हमारी मंचूरियन की ग्रेवी है वो बिल्कुल गाढ़ी हो जाएगी।
अब हम इसमें डेढ़ गिलास पानी डाल देंगे। मुझे manchurian ग्रेवी वाली ज़्यादा अच्छी लगती है, इसलिए मैं इसमें डेढ़ गिलास पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप इसे थोड़ा गाढ़ा बनाना चाहते हैं कम ग्रेवी के साथ, तो आप इसमें एक गिलास पानी डालिएगा। अब इसे तीन चार मिनट के लिए हम पका लेंगे ताकि ग्रेवी जो है बिल्कुल अच्छे से गाढ़ी हो जाए। तीन चार मिनट पकाने के बाद में ग्रेवी बिल्कुल अच्छे से गाढ़ी हो गई है। एक एक करके हम सारी मंचूरियन इस ग्रेवी में डाल देते हैं। और मंचूरियन बॉल डालने के बाद में एक मिनट और पका लेंगे ताकि जो मंचूरियन बॉल है उनमें ग्रेवी अच्छे से भर जाए। और ये देखिए हमारी veg manchurian बनकर तैयार हो गई है। आप इसको चावल के साथ खाइए या रोटी के साथ खाइए या आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार हुई है। यकीन मानिए ये इतनी स्वादिष्ट बनी है, अगर आप घर पर इसे एक बार इस तरह से बनाकर खाएंगे तो होटल से मंचूरियन लाना भूल जाएंगे। तो आपको मेरी ये veg manchurian की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.